आदेवन्दू आपको स्वावत है मेरे चैनल धर्भ और ज्यानों है वैदिक शास्त्रों के अनुसार संतान प्राक्ति के दिये मंतर साधना धानिक अनुच्टान रत हवन आधी बहुत कुछ चीजे बताई जाती हैं इन्हीं में से चमतकारिक एक चीज है जो कि है संतान गौपाल मंतर शास्त्रों के अनुसार ये मंतर भगवान शेरी किर्शिन को समार पित है इस मंतर की महिमा पर शास्त्रों में बताई गई है ऐसा मानद जाता है कि इस मंतर का विरीवत तरीके से जाब किया जाए तो मनुश्य हर काहर न सपलता के साथ उत्तम संतान को संतान गुपालमंत्र इस प्रकार है ओम देव की सुत गोविंद वासु देव जगत पती देखी में तनेयम क्रिशन त्वा महम शरणम गते संतान प्राप्ति के इच्चुक या पुत्र प्राप्ति के इच्चुक लोग इसका तीन माला रोज जाप करने तो बहुत ही अच्छ मंत्रों के नुसार माना जाता है कि एक लाख बार जाप करने से सिद्धी की प्राप्ति हो जाती है संतान को पड़ मंत्र का जाप रोत्राग इस प्रटी को तुलकी की माला से भी कर सकती है जब एक लाख बार मंत्र का उच्चारण हो जाए तो दस हजार मंत्रों के साथ हव करना चाहिए इसके बाद वराममण को अपने शर्दान उसार भूजन खिला कर अपने घर से विदार करना चाहिए मंत्र की शुरुआ जिदी जन्माष्ट में इसे करें तो बहुत ही अच्छा माना जाता है जन्माष्ट में के दिन नित्य कर्मों से मुख्थ होकर इसनान कर लें इसके बाद गोपाल को इसनान कराने के बाद सच वफ्तर शिंगार आदी करें इसके बाद ही माफन मुझी दिका भोग लगा लें बोग लगाने के बाद तुलसी की माला से संतान गोपाल मंतर का करीब 108 बार जाब करें इसके बाद से नियमित रूप से इस मंतर का जाब करें इससे आपको जल्द ही भगवान के संतान की प्राप्ति होती है संतान गोपाल के मंतर से क्या क्या लाब मिलती है निसंतान को उत् countryside की प्राउपती होती है संतान के जीवन में आने वाली हर समस्या से छुटकारा मिलता है जिस लोगों की संतान जीव इतना ही रहती उन्हें भी इस मंत्र का जाब करना लाभकारी होता है जिन इस व्यों को बारबार गर्भात हो जाता है उन्हें भी इस मंतर का जाब करना चाहिए ऐसे हमारे धर्म जर्मतों की धार्म मानेताओं पर हम आपको बता रही है वीडियो अच्छी रखें तो इसको सब्सक्राइब करना ना भूलें और आगे भी शेयर करें अन्तान गुपाल मंतर के इस वांट जवापको डिस्क्रिप्शन बोक्स में मिल जाएगा